नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारतीय वायुसेना का सबसे उम्दा फाइटर जेट राफेल भारतीय वायुसेना के सत्रहवें स्क्वाड्रन गोल्डन एरो का हिस्सा बन गया है। अब खबर आ रही है कि फ्रांस ने भारत को राफेल लड़ाकू विमान के अगले बैच को सौंप दिया है। खबरों के अनुसार भारत में मिलने वाला राफेल विमान का ये बैच अभी फ्रांस की धरती पर ही मौजूद है और अगले महीना अक्टूबर में इस विमान की भारत पहुंचने की उम्मीद है। बता दें कि इकोनॉमिक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक राफेल फाइटर जेट के दूसरे बैच को भारत को सौंप दिया गया है। ये विमान अभी फ्रांस में है। मौसम विभाग के अनुसार 28 सितंबर से मानसून की वापसी के लिए बेहतर माहौल है। विभाग के द्वारा जारी पूर्वानुमान में बताया गया है कि अगले पाँच दिनों तक राज्य में कहीं भी भारी बारिश नहीं होगी। कुछ जिलों में गरज के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। विभाग के रिपोर्ट के अनुसार गुमला, देवघर और चतरा में सबसे कम बारिश हुई है। झारखंड में उर्दू के रिक्त पदों पर जल्द बहाली, मंत्री। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने राज्य में उर्दू विद्यालयों में शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए रिक्त पदों पर उर्दू शिक्षकों की जल्द बहाली का आश्वासन दिया है। साथ ही उर्दू विद्यालयों एवं उर्दू शिक्षकों की विभिन्न समस्याओं के समाधान का हर संभव सहयोग का आश्वासन भी दिया है। बता दें कि राज्य उर्दू शिक्षक संघ का एक प्रतिनिधिमंडल उर्दू विद्यालयों की विभिन्न समस्याओं को लेकर अपनी पंद्रह सूत्री मांगों के साथ राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो से उनके आवास पर मिले। झारखंड में नौ सौ चौहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से दो सौ चौदह, बोकारो तिहत्तर, देवघर पैंतालीस, धनबाद बयालीस, दुमका दस, पूर्वी सिंहभूम से दो सौ छब्बीस, गढ़वा पचपन, गिरिडीह नौ, गोड्डा पैंतीस, गुमला पंद्रह, हजारीबाग सत्रह, जामताड़ा सत्ताईस, खूंटी सात, कोडरमा इकतीस, लातेहार एक, लोहरदगा अट्ठाईस, पलामू बत्तीस, रामगढ़ चौदह, साहेबगंज छः, सरायकेला पैंतीस, सिमडेगा से पंद्रह और पश्चिमी सिंहभूम से सैंतीस मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या उनासी हज़ार नौ सौ नौ है, जबकि छियासठ हज़ार सात सौ संतानवे लोग स्वस्थ हुए और छः सौ उनासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या साठ लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ अड़तालीस है, जबकि पचास लाख तेरह हज़ार तीन सौ सड़सठ लोग स्वस्थ हुए, वहीं पंचानवे हज़ार पाँच सौ चौहत्तर की मृत्यु हुई है। भारत में नए केस बयासी हज़ार सात सौ सड़सठ मिले हैं, जबकि चौहत्तर हज़ार छः सौ उनासी लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में रविवार को नौ की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से चार, बोकारो से दो, खूंटी से एक, हजारीबाग से एक व रांची से एक हैं। रविवार को नौ सौ अंठावन मरीज स्वस्थ हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची चार हज़ार पंद्रह, पूर्वी सिंहभूम दो हज़ार छत्तीस, धनबाद सात सौ पचहत्तर, बोकारो पाँच सौ पैंतालीस, हजारीबाग पाँच सौ बयालीस, कोडरमा चार सौ तैंतीस, सरायकेला चार सौ दस, चाईबासा तीन सौ तैंतालीस, खूंटी तीन सौ उन्नीस, गुमला दो सौ इक्यानवे, लोहरदगा दो सौ पैंसठ, रामगढ़ दो सौ छप्पन, देवघर दो सौ सैंतालीस, दुमका दो सौ पैंतालीस, गिरिडीह दो सौ सैंतीस, लातेहार दो सौ पच्चीस, चतरा दो सौ ग्यारह, गढ़वा एक सौ बानवे, पलामू एक सौ इक्यानवे, गोड्डा एक सौ तिहत्तर, सिमडेगा एक सौ पचपन, जामताड़ा एक सौ उनतीस, पाकुड़ एक सौ सत्ताईस, साहिबगंज इकहत्तर हैं। मुफ्त गैस लेने के लिए 30 सितंबर तक करें आवेदन। घरेलू रसोई गैस कनेक्शन लेने के लिए 30 सितंबर से पहले कुछ कागजाती कार्रवाई कर आप मुफ्त गैस और कनेक्शन ले सकते हैं। बता दें कि झारखंड सरकार दूसरा सिलेंडर भी फ्री में दे रही है। इसके लिए जल्द ही प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना पर आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। स्कूली बच्चों को नहीं मिल रहा ज्ञान सेतु का वर्कबुक। राज्य के सरकारी स्कूल के बच्चों को ज्ञान सेतु का वर्कबुक नहीं मिल पा रहा है। पहली से नौवीं तक के छात्र छात्राओं को ज्ञान सेतु का वर्कबुक दिया जाता है, लेकिन अब तक मात्र तिरसठ फीसदी छात्र छात्राओं तक ही पहुंच पाया है। बता दें कि बोकारो, देवघर, दुमका, गुमला, गढ़वा, कोडरमा, पाकुड़ और साहेबगंज जिला में 30 से 40 फीसदी तक ही यह उपलब्ध हो सका है। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने 30 सितंबर का डेडलाइन तय किया है। विभाग ने बताया है कि तय सीमा तक बच्चों को ज्ञान सेतु का वर्कबुक नहीं मिलने पर संबंधित जिला प्रखंड के पदाधिकारी समेत प्रधानाध्यापकों पर जवाबदेही तय की जाएगी। डॉक्टर अमित को आईईटीई गौरी मेमोरियल अवार्ड 2020 से किया गया सम्मानित। बीआईटी सिंदरी के विद्युत अभियंत्रण विभाग के सहायक प्राध्यापक डॉक्टर अमित कुमार चौधरी को आईईटीई गौरी मेमोरियल अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। बता दें कि यह सम्मान डॉक्टर चौधरी और उनके पीएचडी सुपरवाइजर व आईआईटी बीएचयू वाराणसी के प्रोफेसर एस के नागर को उनके एक शोध पत्र के लिए दिया गया है। 18 अक्टूबर को होगी सरना कोड को लेकर महारैली। सरना कोड को लेकर रविवार को वीर बुद्धू भगत भवन हुरमू में माधो कश्यप की अध्यक्षता में बैठक हुई। इस दौरान मुख्य रूप से राज्य और केंद्र सरकार के द्वारा सरना धर्म कोड की मांग को लेकर रणनीति तैयार की गई। सहमति बनी कि आगामी 18 अक्टूबर को महारैली का आयोजन किया जाएगा। श्रमिकों के साथ केंद्र ने किया धोखा, कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे ने कहा कि केंद्र सरकार अलग अलग तबकों पर कुठाराघात और उनके हितों के साथ धोखा कर रही है। किसानों के साथ अन्याय की बात अभी खत्म भी नहीं हुई थी कि श्रमिकों के साथ भी धोखा हुआ। उन्होंने कहा कि श्रमिकों के हितों से संबंधित कानून उनके लिए रक्षा कवच के रूप में काम कर रहा है, लेकिन नरेंद्र मोदी सरकार ने इस कानून पर भी प्रहार किया है। वर्चुअल इंश्योरेंस लोक अदालत में 142 मामलों का निष्पादन। जिला विधिक सेवा प्राधिकार रांची के बैनर तले व्यवहार न्यायालय रांची में पहली बार एसोसिएशन वर्चुअल लोक अदालत का आयोजन किया गया। इसमें न्यायालय में लंबित 133 मामले का निष्पादन किया गया, साथ ही प्री लिटिगेशन के 9 मामलों का निष्पादन किया गया। बता दें कि इन मामलों में पीड़ित परिवार को बारह करोड़ चौहत्तर लाख सैंतालीस हजार सात सौ अड़तालीस रुपये का मुआवजा दिया गया।
जसवंत सिंह के निधन पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने जताया शोक। पूर्व रक्षा मंत्री जसवंत सिंह का रविवार सुबह निधन हो गया। बता दें कि वे बयासी साल के थे और पिछले छह साल से कोमा में थे। भारतीय जनता पार्टी के संस्थापकों में से एक जसवंत सिंह पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन सरकार के दौरान विभिन्न मंत्रालयों के कैबिनेट मंत्री भी थे। जसवंत सिंह के निधन पर झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने गहरा दुख और शोक प्रकट किया है। वहीं मुख्यमंत्री hemant Soren ने भी जसवंत सिंह के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने कहा, राष्ट्र के लिए उनका योगदान सदैव स्मरण किया जाएगा। रांची सदर अस्पताल में पहली बार हुई लेप्रोस्कोपी सर्जरी। रांची सदर अस्पताल में मरीजों के लिए सेवा और सुविधाएँ लगातार बढ़ती जा रही है। पिछले कई दिनों से अस्पताल के सर्जन डॉक्टर अजीत के द्वारा सर्जरी की जा रही है। बता दें कि शनिवार को सदर अस्पताल में पहली बार लेप्रोस्कोपी सर्जरी की गई। डॉक्टर अमित ने बिरसा चौक के बंधु नगर की रहने वाली 30 साल की सुशीला नायक के गोल ब्लाडर की पथरी की दूरबीन की मदद से सफल ऑपरेशन की। हजारीबाग में अवैध क्रेशरों व पत्थर खदान के खिलाफ अभियान। हजारीबाग के इचाक थाना क्षेत्र के कई गाँव में जिला टास्क फोर्स की टीम ने एक बार फिर इचाक प्रखंड के भूसवा क्रेशर मंडी में अवैध क्रेशरों के खिलाफ अभियान चलाया। बता दें कि चार घंटे तक चले इस अभियान के दौरान 20 अवैध क्रेशरों को तोड़ा गया, साथ ही कई अवैध पत्थर खदान को भी ध्वस्त किया गया। जेल मैनुअल के नियमों को तोड़कर लालू यादव से मिलने का दौरा जारी। प्रतुल। भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने कहा कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद से राजनीतिज्ञों की मुलाकात का सिलसिला लगातार जारी है। इस दौरान जेल मैनुअल और कानून की धज्जियाँ उड़ाई जा रही है। प्रतुल ने पार्टी के प्रदेश मुख्यालय में रविवार को संवाददाता सम्मेलन में कहा कि जेल आईजी ने कहा है कि केली बंगला को जेल नहीं माना जा सकता। उन्होंने कहा कि यह बयान पूरी तरीके से निराधार है, क्योंकि उच्च न्यायालय ने अपने 24 अगस्त 2018 के आदेश में लालू प्रसाद को रिम्स में इलाज कराने की सुविधा देते हुए यह टिप्पणी की थी कि यह इलाज रांची में हिरासत में हो। जैप दस परिसर में कमांडेंट ने किया पौधारोपण। झारखंड सशस्त्र पुलिस बल जैप दस परिसर में रविवार को कमांडेंट संध्या रानी मेहता ने पौधारोपण किया। इस दौरान 50 पौधे लगाए गए। बता दें कि इस पौधारोपण में आम, लीची, पपीता, पीपल सहित अन्य पौधे शामिल थे। जेईई एडवांस की परीक्षा में संतानवे प्रतिशत छात्र उपस्थित। जेईई एडवांस की परीक्षा रविवार को संपन्न हुई। रांची में परीक्षा के लिए ग्यारह परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। बता दें कि रांची, धनबाद, हजारीबाग में इसके लिए कुल उन्नीस परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। परीक्षा दो शिफ्ट में हुई। पहली शिफ्ट में चौंतीस सौ निन्यानवे जबकि दूसरी शिफ्ट में चौंतीस सौ तिरानवे छात्र उपस्थित हुए। बता दें कि परीक्षा में कुल संतानवे प्रतिशत उपस्थित हुए।
दुर्गा पूजा आयोजन में राज्य सरकार के गाइडलाइन का इंतजार। रांची महानगर श्री दुर्गा पूजा समिति ने यह तय किया है कि सरकार के गाइडलाइन के मुताबिक ही राजधानी में दुर्गा उत्सव का आयोजन होगा। पूजा आयोजन समिति शारदीय नवरात्र में इस बात का विशेष ध्यान रखेगी कि दुर्गा पूजा को लेकर कोरोना संक्रमण शहर में न फैले। हटाए गए शिक्षकों के साथ न्याय हो, छात्र संघ। झारखंड हाई कोर्ट के निर्णय के आलोक में हटाए गए शिक्षकों का प्रतिनिधिमंडल रविवार को आदिवासी छात्र संघ के केंद्रीय अध्यक्ष सुशील उरांव से मिला। बता दें कि शिक्षकों ने अपनी व्यथा बताई। इस पर आदिवासी छात्र संघ की केंद्रीय टीम ने यह विश्वास दिलाया कि संघ हाई कोर्ट के आदेश का अध्ययन कर रही है और जरूरत पड़ी तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट तक भी जाएंगे। डीवीसी का बकाया चुकाने के लिए लोन के अलावा सरकार के पास कोई रास्ता नहीं। दामोदर घाटी निगम का बिजली आपूर्ति मद में झारखंड पर छप्पन सौ आठ दशमलव तीन नौ करोड़ का भारी भरकम बकाया है। बता दें कि बार बार डीवीसी द्वारा बिजली सप्लाई ठप करने की चेतावनी के बाद भी असर नहीं होने पर केंद्र सरकार ने अब चार समान किस्तों में संबंधित बकाया केंद्रीय अनुदान मद की राशि से काटने की अल्टीमेटम दिया है। हालांकि केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने इसके लिए ऋण लेने का भी विकल्प सरकार को सुझाव दिया। झारखंड पर बिल चुकाने का दबाव है और ऐसे में फिलहाल ऋण लेने के अलावा राज्य सरकार के सामने कोई और विकल्प नहीं दिख रहा। झारखंड का प्रसिद्ध पर्यटक स्थल दसम फॉल खुला। झारखंड के बुंडू प्रखंड स्थित प्रसिद्ध पर्यटक स्थल दसम फॉल आम पर्यटकों के लिए खोल दिया गया है। इसके बाद यहां एक बार फिर से रौनक लौट आई है। बता दें कि झारखंड को प्रकृति ने खूब नवाजा है। रांची और आसपास के क्षेत्रों में मनोरम वादियों के बीच बहते झरने और जलप्रपात इसकी खूबसूरती को चार चांद लगाते हैं। रामगढ़ में मंदिर के कमरे को क्षतिग्रस्त करने पर बवाल। रामगढ़ के भदानी नगर ओपी क्षेत्र अंतर्गत भुरकुंडा रेलवे स्टेशन पर मंदिर के कमरे को क्षतिग्रस्त करने पर बवाल हो गया। बता दें कि रविवार को ग्रामीणों के आक्रोश को शांत कराने के लिए कई थाने की पुलिस घंटों परेशान रही। मौके पर पतरातू सीओ, पतरातू इंस्पेक्टर विपिन कुमार और भुरकुंडा थाना प्रभारी भी उपस्थित थे। यूथ पार्लियामेंट के लिए 31 दिसंबर तक करें रजिस्ट्रेशन। सीबीएसई ने सभी मान्यता प्राप्त स्कूलों को वार्षिक कार्यक्रम के तहत विद्यार्थियों को यूथ पार्लियामेंट प्रोग्राम में सम्मिलित होने का निर्देश दिया है। गाइडलाइन के मुताबिक कोरोना काल में विद्यार्थी इससे ऑनलाइन जुड़ सकेंगे। बता दें कि स्कूल बंद होने के कारण इस बार यूथ पार्लियामेंट ऑनलाइन होगा। इसमें नौवीं से बारहवीं की कक्षा के विद्यार्थी सम्मिलित होंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक पर अवश्य शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.